हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो आप लोग यहां चार्ट पे देख पा रहे हैं कि यस बैंक लिमिटेड का यहां पे चार्ट लगा हुआ है। तो ये वन डे का चार्ट मैंने यहां पे लगाया हुआ है और यहाँ मैं यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट लगा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट मैंने लगा दिया है। तो आज क्या हुआ है, आज यस बैंक में कुछ हलचल देखने को मिला है और ये थर्टीन परसेंट डाउन है। कल का इसका जो क्लोजिंग था वो था पच्चीस रुपये के आसपास में, लेकिन आज ये क्लोज हुआ है बाईस रुपये के आसपास में। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए बाईस रुपये के आसपास में ये इसका क्लोजिंग हुआ है। तो यहाँ पे ये बाईस रुपये का क्लोजिंग दिखा रहा है। तो ये प्रीवियस टाइम ये क्लोज हुआ था पच्चीस रुपये के आसपास में। तो इसका न्यूज़ क्या है कि इसमें एक यस बैंक का एफ पी ओ आ रहा है, एफ पी ओ आ रहा है। तो एफ पी ओ हम लोग किसको बोलते हैं? एफ पी ओ होता है, देखिए मैं आपको बता दूं कि एफ पी ओ मतलब होता है फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपको, आपके जानकारी के लिए, आप लोग को आज फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर बताऊंगा। आप यहाँ पे एफ पी ओ बोलते हैं इसको, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर। तो एफ पी ओ क्या होता है, जैसे आपने सुना होगा एक I P O। I P O क्या होता है? इन इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। मतलब अगर मान लीजिए किसी भी कंपनीज को अगर किसी पैसे की किसी पैसे का ज़रूरत होता है, कितना भी फंड्स का ज़रूरत होता है, तो वो पहले अगर लिस्टिंग हो रही है, वो कंपनी अगर एक्सचेंज में वो पहली बार अगर वो लिस्ट हो रही है तो वो एक I P O लेके आती है, जिसको हम लोग इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग बोलते हैं। लेकिन अगर कंपनी पहले से लिस्टेड है और उसको पैसे चाहिए तो वो एफ पी ओ लेके आती है, जिसको हम लोग फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर बोलते हैं। सिम सिंपल सा बात है कि यहाँ पे एक कंपनी है जो जो कि पहले से लिस्टेड है, उसको अगर पैसे चाहिए तो वो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर लेके आती है। तो ये follow on public offer Yes Bank लेके आ रहा है क्योंकि इसको पैसे का ज़रूरत है। तो देखिए अभी इसका जो फ्लोर प्राइस है, फ्लोर प्राइस इसने बारह रुपये रखा है और जो कैपिंग प्राइस है वो थ, ये थर्टीन रुपये रखा है और जो लॉट साइज़ है वो वन थाउजेंड रुपीज़ का रखा है, ठीक है। तो ये इसके चलते देखिए इसका जब भी न्यूज़ आया ये मार्केट में एकदम ही डाउन हो गया, डाउन की तरफ आ गया और ये कम से कम थर्टीन परसेंट आज डाउन था, थर्टीन परसेंट के आसपास में आज यस बैंक में एक डाउन मूवमेंट देखने को मिला। तो देखिए अगर थाउजेंड रुपीज़ का लॉट साइज़ है और उसका जो फ्लोर प्राइस है वो ट्वेल्व रुपीज़ है और जो कैप प्राइस है वो थर्टीन रुपये है, तो इसमें मिनिमम आपका इन्वेस्टमेंट कितना हुआ, ट्वेल्व इंटू थाउजेंड रुपीज़। तो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ का इसका मिनिमम इन्वेस्टमेंट आएगा फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर में। और जो अगर मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट इसमें आप देखने को मिलता है आपको, तो वो होगा थाउजेंड इंटू थर्टीन रुपीज़। तो थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का अगर आपको थर्टीन रुपीज़ के प्राइस पे मिलता है तो आपका total investment thirteen thirteen thousand rupees आएगा। तो इसका लॉट साइज़ थाउजेंड का है। इसके चलते इसका जो एनालिस्ट हैं, जो मेन मेन एनालिस्ट हैं, जो मार्केट में एनालिस्ट बैठे हुए हैं, वहाँ पे फोर्टीन लोगों ने, फोर्टीन इन्वेस्टर इन्वेस्टर्स ने इसका ये ये एनालिसिस किया है और ये एनालिसिस में इसका वन ईयर का वन ईयर का टारगेट वन ईयर का टारगेट इसका एटी रुपीज़ लगाया जा रहा है। और ये अगर सब्सक्राइब हुआ तो एटी रुपीज़ इसका वन ईयर का हाई की तरफ में टारगेट लगाया जा रहा है और लो के तरफ में वन रुपीज़ लगाया जा रहा है। आप लोग देख लीजिए मार्केट मतलब एनालिस्ट भी इसमें मतलब कि थोड़े बियरिश हैं और नीचे की तरफ में वन रुपीज़ का इसका लोअर टारगेट लगाया जा रहा है। इसका जो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर है वो पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का है। पंद्रह हज़ार करोड़ मतलब इसको चाहिए, अभी यस बैंक को पंद्रह हज़ार करोड़ का ज़रूरत है, इसके चलते ये फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर ला रहा है। इसमें क्या है कि चांसेस ऑफ अलॉटमेंट जो है वो मतलब कि अलॉटमेंट के चांसेस इसमें ज़्यादा है, क्योंकि क्या हो रहा है कि जो अभी एक ये रिज़ल्ट आया था और एक न्यूज़ आया था कि जो नए नए इन्वेस्टर्स हैं ये दो ये तीन चार महीने में जब से कोरोना चल रहा है, मार्च के महीने से लेके जुलाई तक, ये चार महीने में रिकॉर्ड तोड़ इन्वेस्टर्स आए हैं। मतलब नए जो इन्वेस्टर्स हैं, नए डीमेट अकाउंट खोले गए हैं। किसी भी आप को, कोई से भी आ, ये ब्रोकिंग हाउस में चले जाइए, वहाँ के जो डेटा उठा के देखे गए तो वहाँ के डेटा उठा के देखे गए तो वहाँ से मतलब सबसे ज़्यादा ये रिकॉर्ड तोड़ नए इन्वेस्टर आए हैं ये चार मंथ में। तो इसका मतलब क्या है, मार्केट में जो नए इन्वेस्टर्स हैं उनका भरमार बन रहा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं। इसके चलते जो इसको मतलब ये ये जो एफ पी ओ है, ये जो एफ पी ओ है इसको ज़्यादा एनालिस्ट की तरफ से इसको नेगेटिव बता रहे बताया जा रहा है एफ पी ओ को, लेकिन लेकिन फिर भी लोग बोल रहे हैं कि ये ओवर सब्सक्राइब होगा। ओवर सब्सक्राइब इसके चांसेस बहुत कम है, लेकिन ओवर सब्सक्राइब हो सकता है उन लोगों के चलते जो कि यहाँ पे न्यू हैं। जो न्यू इन्वेस्टर्स हैं वो क्या करेंगे कि यहाँ पे इस फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर में लगाएंगे, और वो जब से जब से नए इन्वेस्टर्स आए हैं तब से पेनी स्टॉक्स पे, जो पेनी स्टॉक्स हैं उस पे हम लोग को सर्किट देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पे सर्किट देखने को मिल रहा है। तो जो भी मतलब छोटे छोटे जो भी आ, ये शेयर्स थे वो उनमें आप लोग देख रहे हैं कि तब से जब से कोरोना आया है तब से जो नए इन्वेस्टर्स आए हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स मार्केट में आए हैं, उनके चलते जो पेनी स्टॉक्स हैं उन पे आ, ये ज़्यादा अपर सर्किट देखा जा रहा है। तो इसके भी जो एफ पी ओ है इसके भी चांसेस लग रहे हैं कि उन्हीं इन्वेस्टर्स के चलते और उन्हीं रिटेल इन्वेस्टर्स के चलते, नए इन्वेस्टर्स के चलते जो कि नए डीमेट अकाउंट खुलवाए हैं इन तीन चार महीनों में, उसके चलते इस एफ पी ओ के ओवर सब्सक्राइब होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो उसके चलते इसमें इन्वेस्टमेंट मतलब ये कंपनी तो ज़्यादा अच्छी नहीं है, आपको भी पता है कि इस पे जो अभी है, अभी पचास ये फिफ्टी परसेंट का जो इसका मोराटोरियम है वो अभी एस बी आई के पास है। तो इसमें बहुत सारे कंपनीज़ का ये इन्वेस्टमेंट हुआ है ये यस बैंक में। तो यस बैंक का अभी बता देता हूँ आपको टोटल, मतलब इस पर जो प्रीमियम अभी का दिख रहा है वो प्रीमियम दिख रहा है जो ग्रे मार्केट में, ग्रे मार्केट आप लोग ब्लैक मार्केट भी बोल सकते हैं। तो ये ये जो डब्बा मार्केट है, डब्बा मार्केट में इसका जो प्रीमियम है वो वन पॉइंट वन फाइव से लेके वन पॉइंट वन टू तक के वह ये टू फाइव यहाँ तक टू फाइव, ये वन पॉइंट वन फाइव से लेके वन पॉइंट टू फाइव तक का इसका प्रीमियम दिख रहा है ग्रे मार्केट में। तो मींस अगर बारह रुपये पे ये लिस्टिंग होता है तो बारह पॉइंट ये बारह पॉइंट ये थर्टीन पॉइंट टू फाइव से लेके थर्टीन पॉइंट वन फाइव तक थर्टीन पॉइंट वन फाइव को तक इसका प्रीमियम देखने को मिल सकता है अगर ये ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास में इसका ये अभी का जो फ्लोर प्राइस है वो है। तो तो लिस्टिंग गेन आपको वन पॉइंट वन फाइव का अभी जो मार्केट में चल रहा है ग्रे मार्केट में वो वन फाइव से लेकर वन पॉइंट टू फाइव तक का इसका ये ये लगाया जा रहा है इसका प्रीमियम। तो इसमें क्या हुआ था पहले हम लोग देख लेते हैं इसमें। तो इसमें एक्सिस बैंक के पास ये शेयर है, एक्सिस बैंक ने लिया था इसको। जब हम लोग सिक्स मार्च को सिक्स मार्च को जब इसमें बहुत ही भारी गिरावट आया था तो उसके बाद उसके बाद आर बी आई ने इस पर मोराटोरियम का आर बी आई ने इस पे मोराटोरियम का एक ये नया कॉन्सेप्ट लाया था। तो ये जब भी मोराटोरियम यस बैंक पे हुआ तो सिक्स्थ मार्च को, ठीक है, सिक्स मार्च ये टू थाउजेंड ट्वेंटी को बहुत सारे बहुत सारे नए नए ये बैंक्स ने, मतलब कि बहुत सारे बैंक्स ने इसमें नया नया मोराटोरियम लिया। जैसे एस बी आई उसमें था, H D F C bank था, आई सी आई सी आई बैंक था, एक्सिस बैंक था, कोटक महिंद्रा बैंक था और बंधन बैंक था। तो इन सारे बैंक्स ने इस पर मोराटोरियम लिया, आर बी आई का आर बी आई का मोराटोरियम ये यस बैंक पे लिया था इन लोगों ने। तो यस बैंक को, लेकिन इसमें से बहुत सारे जो कंपनीज थे और बहुत सारे जो बैंक्स थे उसने एटीन्थ मार्च को एटीन्थ मार्च को इसका मोरेटोरियम ख़त्म कर दिया और इस पे मतलब कि जो इन्होंने जो इन्होंने पैसा दिया था वो पे हो गया। उसके बाद क्या है, S B I S B I के पास अभी भी एस बी आई के पास अभी भी फोर्टी नाइन परसेंट इसका इस बैंक का शेयर है, फोर्टी नाइन परसेंट, जो कि मतलब टेन थाउजेंड करोड़ के आसपास में आता है। Ten thousand crore S B I का अभी इस पे लगा हुआ है, ठीक है। तो ये टोटल हमारा अभी देखें तो अभी इस पे पंद्रह हज़ार करोड़ अभी नया ये मांग रहा है एफ पी ओ के थ्रू, पंद्रह हज़ार करोड़। तो इन्वेस्टर्स का, जो भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, इस पे कॉन्फिडेंस नहीं आने के चलते, क्योंकि यस बैंक में बहुत लोगों का पैसा डूबा हुआ है, तो इसके चलते इस पे लोगों का कॉन्फिडेंस नहीं आने के चलते ये बोला जा रहा है कि जो इसका एफ पी ओ है वो ज़्यादा चलेगा नहीं और ये फ्लॉप कर जाएगा। तो ये देखिए ये देखिए मार्केट में अगर हम लोग आ, आपके लिए ये इसमें सजेशन दे रहा हूँ कि आप क्या कीजिए, अभी इस पर आप लोग आ, आप लोग अपने हिसाब से, जैसा मैंने ये analysis बताया उसके हिसाब से आप लोग अप्लाई करें या ना करें वो आपके ऊपर है टोटल। लेकिन मेरा सजेशन यही रहेगा कि मेरा ये ओपिनियन रहेगा कि आप लोग इस पे अभी अप्लाई मत कीजिए, क्योंकि ये मतलब बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव होगा। अभी इसका बाईस रुपये का प्राइस चल रहा है। मैं एक और भी कारण बताता हूँ आपको इसमें अप्लाई ना करने का कि बाईस रुपये का बाईस रुपये का इसका अभी मार्केट में प्राइस चल रहा है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, बाईस रुपये का जो प्राइस चल रहा है आज का क्लोजिंग है, ठीक है। लेकिन ये बारह रुपये पे अपना एफ पी ओ क्यों ला रहा है? आपको ये शेयर बारह रुपये में क्यों देगा जबकि आप मार्केट से बाईस रुपये में खरीद रहे हैं? तो एफ पी ओ का ये लालच है ये लालच दे रहा है कि बारह रुपया में आप लोग बाई कर लीजिए, बाद में ये प्राइस बढ़ जाएगा। लेकिन क्या होगा, लेकिन ये जो बाईस रुपया है वो भी शायद नीचे ना आ जाए। मैं ये एक कंफर्म नहीं बता सकता, मैं एक प्रोबेबिलिटी के हिसाब से बताता हूँ। और ये बाईस रुपये का ये भी हो सकता है कि फ्यूचर में ये बाईस रुपये नीचे आके और बारह रुपये से भी कम हो जाए, क्योंकि आपने तो बारह रुपये पे इसको बाई किया है और इन्वेस्टमेंट किया है, आपने एफ पी ओ बाई किया है, तो ये बारह रुपये से भी कम हो गया तो बहुत ही ज़्यादा आपको लॉस हो जाएगा। तो इस इसमें अभी मेरा सजेशन वेट एंड वॉच का है, आप लोग चाहें तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर है। लेकिन मेरा ये इसमें वेट एंड वॉच का ये सिचुएशन रहेगा और इसके शेयर प्राइस थोड़े नीचे आएंगे मेरे हिसाब से। जैसा मेरा एनालिसिस है, मैं डीप टेक्निकल एनालिसिस करता हूँ, तो उसके हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो इसके प्राइसेस और भी नीचे आएंगे। यहाँ पर मैं आपको चार्ट दिखा दूँ, टेक्निकल एनालिसिस का चार्ट आपका यहाँ पर ओपन हुआ है। तो ये अभी इसमें ये मोमेंटम पकड़ा हुआ है मार्केट ने, यस बैंक के मार्केट ने, तो अब भी थोड़ा बहुत नीचे आएगा, इसके प्राइसेस थोड़े बहुत नीचे आएंगे। और जब भी एफ पी ओ जब भी एफ पी ओ निकाला जाता है तो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं और नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स बढ़ते हैं, उसके चलते आपका शेयर डाइल्यूट होता है, ठीक है, डाइल्यूट होगा और उसमें आपको ही लॉस होगा। अगर शेयर्स डाइल्यूट होते हैं तो इसमें इन्वेस्टर्स को ही लॉस होता है और उसके जो शेयर के शेयर के जो वैल्यूज़ होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो अगर इस इसमें और भी कुछ जानना हो और भी कुछ भी डाउट आता है आपको तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, या फिर आपको आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अपडेट करते रहता हूँ हमेशा। तो ये एफ पी ओ पे मेरा अपडेट ये था, और आपको अच्छा लगे तो आप लोग लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you दोस्तों।